Hello दोस्तों, Shri krishan tutor classes में आपका स्वागत है। बेहतरीन टॉपिक के साथ आज के सेशन की शुरुआत करेंगे। चौवालीसवें संविधान संशोधन, जो कि परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। अगर आप पिछली परीक्षाओं को के प्रश्नों को देखोगे, हल करोगे, तो इससे रिलेटेड एक या दो क्वेश्चन आपको मिल जाएगा। चलिए चौवालीसवें संविधान संशोधन के बारे में हम बात करते हैं। चौवालीसवें संविधान संशोधन कब किया गया? 1978 में। चौवालीसवें संविधान संशोधन कब किया गया? 1978 में। किस, कौन सी सर, कौन सी सरकार थी? किस सरकार की, कौन सी सरकार थी या कौन सी पार्टी थी? भारतीय जनता पार्टी। कौन सी पार्टी थी? भारतीय जनता पार्टी। प्रधानमंत्री मोरारजी देसाई। प्रधानमंत्री मोरारजी देसाई। और इस समय राष्ट्रपति चला जाएगा नीलम संजीव रेड्डी। नीलम संजीव रेड्डी पहले भारतीय राष्ट्रपति थे जो निर्विरोध चुने गए। इसके जब इसका इलेक्शंस हुआ था, चुनाव हुए थे, तो 37 उम्मीदवारों ने नामांकन किया था, तो 36 उम्मीदवारों का नामांकन खारिज हो गया था। इसी वजह से नीलम संजीव रेड्डी निर्विरोध चुने जाने वाले पहले भारतीय राष्ट्रपति थे। जो चौवालीसवां संविधान संशोधन की बात करेंगे हम, चौवालीसवें संविधान संशोधन जो हमने बयालीसवां संविधान संशोधन किया था उसके अपोजिट है ये। बयालीसवें संविधान संविधान में जो संशोधन किए गए थे, बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा जो संशोधन किए थे उनको रद्द किया गया है इनमें। इसमें पहला पॉइंट चला जाएगा हमारा, बहुत ही महत्वपूर्ण है, लोकसभा और विधानमंडल या राज्य विधानमंडल। बयालीसवें संविधान संशोधन के तहत, बयालीसवें संविधान संशोधन के तहत लोकसभा और राज्य विधानमंडल का जो कार्यकाल था वो छह साल किया गया था, इसको दोबारा फिर पांच वर्ष कर दिया गया। बयालीसवें संविधान संशोधन में कोरम, संसद और विधानमंडल कोरम की समाप्ति कर दी थी। किसकी समाप्ति कर दी गई थी? कोरम। दोस्तों किसकी समाप्ति कर दी गई थी? कोरम। ये कोरम की समाप्ति बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा की गई थी। कोरम क्या होता है? कोरम सदन के सदस्यों की एक न्यूनतम संख्या होती है जो सदन की कार्रवाई चलाने के लिए जरूरी होता है, कम से कम। तो चौवालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा कोरम को दोबारा या पुनः लागू किया गया। कोरम की अगर बात करें तो एक बटा दसवां भाग सदन में उपस्थित होने चाहिए, तभी सदन की कार्रवाई चलेगी। मान लो राज्यसभा में 250 सदस्य हैं तो इसका एक बटा दस भाग, एक बटा दस भाग चला जाएगा 25 सदस्य। अगर सदन में 25 सदस्य हैं या 25 एमपी हैं तो सदन की कार्रवाई शुरू हो जाएगी। अगर 25 सदस्य नहीं है तो जो लोग अध्यक्ष है वो निश्चित करेगा कि जब तक सदस्य या कोरम पू-, कम, पूरी नहीं होती तब तक वो वेट करे। तो यहाँ पे मेन बात क्या चली जाएगी? मेन बात ये चली जाएगी जो संसद और विधानमंडल है, जो कोरम की समाप्ति की गई थी बयालीसवें संविधान संशोधन के तहत, उसको पुनः लागू किया गया। बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है ये संपत्ति का अधिकार। जो संपत्ति का अधिकार था, संपत्ति का जो मौलिक अधिकार था, उसको मौलिक अधिकार से हटाकर कानूनी अधिकार बना दिया गया। ये किस संविधान संशोधन के तहत किया गया? चौवालीसवां संविधान संशोधन 1978 के द्वारा संपत्ति के अधिकार को कानूनी अधिकार बना दिया गया। संपत्ति के अधिकार को कानूनी अधिकार बना दिया गया कब? चौवालीसवें संविधान संशोधन 1978 के तहत, और इसको 300 कै में रखा गया। और, और क्या चला जाएगा यहाँ पे? पार्ट 12 में और चैप्टर फोर में इसको रखा गया था। ये क्वेश्चंस पूछा गया था एचसीएस, एचसीएस में कि जो संपत्ति का अधिकार था वो उसको हटा के कौन से चैप्टर और कौन से पार्ट में रखा गया, तो ये चला जाएगा पार्ट नंबर 12 चैप्टर नंबर 4। बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है, महत्वपूर्ण। यहां पे उसके बाद जो राष्ट्रपति को कैबिनेट की कैबिनेट की सलाह को कंपलसरी किया गया था, राष्ट्रपति को कैबिनेट की सलाह को कंपलसरी किया गया था या बाध्यता दी गई थी, अब उसको समाप्त कर दिया गया है। राष्ट्रपति उस विधेयक को पुनर्विचार के लिए वापस भेज सकता है। अगर दोबारा फिर वो भेजते हैं तो फिर राष्ट्रपति को मंजूरी देनी पड़ेगी, सहमति देनी पड़ेगी। बहुत ही इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे ये चली जाएगी, बहुत ही महत्वपूर्ण बात यहाँ पे ये चली जाएगी कि जो आर्टिकल 20 और 21, अनुच्छेद 20 और 21, अनुच्छेद 20 और 21 को राष्ट्रीय आपात के समय निलंबित नहीं किया जा सकता। क्या है कि अनुच्छेद 20 और अनुच्छेद 21 को राष्ट्रीय आपातकाल के समय निलंबित नहीं किया जा सकता। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, आपको ये मिल जाएगा प्रवेश एग्जाम में। अगर आप पिछली परीक्षाओं में, पिछली परीक्षाओं को हल करोगे तो वहां पे आपको ये मिल जाएगा कि कौन सा मौलिक अधिकार है जो इमरजेंसी के दौरान या आपातकालीन के दौरान स्थगित नहीं होता, तो वो चला जाएगा अनुच्छेद 20 और अनुच्छेद 21। ये अधिकार कब मिला हमारे को? चौवालीसवां संविधान संशोधन के द्वारा। न, इसके बाद हमारा यहां पे ये राष्ट्रीय आपात के संदर्भ में आंतरिक विद्रोह के, आंतरिक विद्रोह आंतरिक विद्रोह शब्द की जगह है, आंतरिक विद्रोह शब्द की जगह है सशस्त्र विद्रोह। यहां पे इंपॉर्टेंट बात क्या चली जाएगी कि राष्ट्रीय आपातकाल के संदर्भ में आंतरिक विद्रोह शब्द के स्थान पर सशस्त्र विद्रोह, सशस्त्र विद्रोह का नाम दिया गया या सशस्त्र विद्रोह शब्द प्रयोग किया गया। ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट बात हो जाएगी कि सशस्त्र विद्रोह शब्द का प्रयोग कब किया गया। चौवालीसवें संविधान संशोधन 1978 के तहत ये किया गया। ये था दोस्तों आज का हमारा टॉपिक। मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को समझ में आया होगा। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद, जय भारत।